हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने Medicinal Chemistry थर्ड की Unit थर्ड के बारे में, जो हमारे B Pharmacy 6th semester का एक सब्जेक्ट है। अब बात करें हम अपनी Unit थर्ड की, तो इसमें टोटल हमारे जो है तीन चैप्टर हैं। पहला हमारा आता है anti tubercular agent, जिसको शॉर्ट में टीबी यानी कि जो टीबी बीमारी होती है उसको ठीक करने में हेल्प करते हैं। सेकंड हमारा इसमें आता है urinary tract anti infective agents, UTI वाली जो प्रॉब्लम होती है हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट में, किडनी के पास, वहाँ पे प्रॉब्लम। देन थर्ड हमारा यहाँ पे आता है एंटी वायरल एजेंट, यानी कि जो वायरस वगैरह होते हैं उनको मारने के लिए जो एजेंट्स का हम यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बेसिकली बात करेंगे अपने anti tubercular agents के बारे में। चलिए इसको समझते हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें कि anti tubercular के अंदर हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं, तो यहाँ पर देखा गया दो हमारी मेन क्लास दे रखी हैं, सिंथेटिक anti tubercular और एंटी ट्यूबरकुलर एंटीबायोटिक के बारे में। तो यहाँ पर देखा गया दो ड्रग हमारे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक हमारा आता है आइसोनियाजाइड और एक हमारा आता है para amino salicylic acid, salicylic acid. तो ये दोनों पर स्टार लगा हुआ है और इनकी सिंथेसिस भी हम साथ में देखने वाले हैं, साथ में इनका सार भी आ जाता है कभी कभी, तो वो देखेंगे इस वीडियो में, वरना फिर हम जो सार होगा उसकी एक छोटी सी वीडियो हम अलग बना देंगे जिसमें आपको इन दोनों का सार मिल जाएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो देखो सबसे पहले सिंपल समझो, यहाँ पर क्या देखा है, anti tubercular agent. तो सिंपल देखा गया कि ये हमारे ऐसे ड्रग्स या ऐसी दवाइयाँ हैं, यानी कि these are those drugs और agent which are basically use in the treatment of tuberculosis, यानी कि ये हमारी ऐसी दवाएं हैं जो बेसिकली हमारे ट्यूबरक्लोसिस की बीमारी को ठीक करने में हमारी हेल्प करती हैं। अब the main question is what is tuberculosis, यानी कि अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि टीबी हमारा एक्चुअल में क्या होता है। तो देखो पहले मैं आपको देसी समझाता हूँ आप लोगों ने, उसके बाद आपको मैं टेक्निकल टर्म में समझा दूंगा। तो देखो आप लोगों ने बेसिकली देखा होगा बहुत जगह पे, या शायद ही किसी को हो भी जाता है, ये जो चीज़ें बहुत स्प्रेड वाली बीमारी है। तो बहुत लोग होते हैं जिनको खांसी आती है और वो खांसते जाते खांसते जाते हैं, एक हफ्ता हो जाता है उनकी खांसी बंद नहीं होती। उसके बाद वो खांसी का जो उनका टाइम होता है, यानी कि कफ का जो टाइम होता है वो ड्यूरेशन का बढ़ जाता है और कई केस में जो खांसी है वो लगभग महीने तक चली जाती है। और जब एक एक महीने तक खांसी हो जाती है तो वो इतनी ज़्यादा डेंजरस हो जाती है, ना रात में किसी को सोने देती है, ना खुद ही वो सोती है खुद, यानी कि जिस पर्सन को हुआ है ना वो सो पाएगा ना वो सामने वाले किसी को सोने देगा। तो इस केस में क्या होगा कि कई केस में होता है कि जो खांसी है उसके साथ में खून भी आने लगता है और जो कफ यानी कि हिंदी में बलगम बोलते हैं वो भी बाहर आता है, साथ में खून वगैरह भी आने लगता है। तो जब ऐसी कंडीशन हो जाती है, यानी कि जब किसी को क्रॉनिक खांसी हो गई, क्रॉनिक कफ हो गया, खांसी काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक हो गई है, उसके फेफड़े धीरे धीरे गलने से लग गए, मतलब नुकसान होने लग गया है, सांस लेने में धीरे धीरे प्रॉब्लम होने लग गई है, खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है, कंट्रोल से बाहर हो रही है, तो इस कंडीशन को हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, टीबी बोलते हैं, यानी कि ट्यूबरक्लोसिस। और ये देखा गया काफ़ी ज़्यादा डेंजरस बीमारी है। डेंजरस के रीज़न है कि ये हमारी क्या है, स्प्रेड होने वाली बीमारी है, यानी कि ये फैलने वाली बीमारी है जो हमारी क्या है, अगर किसी एक पर्सन को है तो हो सकता है चांस है कि ये हमारे किसी दूसरे पर्सन को भी इस वाले पर्सन से ट्रांसमिट हो जाए, यानी कि पहुंच जाए। इसीलिए ये डेंजरस हो जाती है, क्योंकि ये क्या है, हमारी स्प्रेड करने वाली बीमारी है। तो अगर सिम देसी भाषा में समझें तो टीबी हमारी एक ऐसी बीमारी है जिसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खांसी होने लगती है, मतलब खांसी ज़्यादा होने लगती है, कफ आने लगता है, बलगम आने लगता है। कई बार क्या होता है कि ऐसा खून भी आने लगता है खांसी वगैरह में, और फीवर वगैरह भी रहता है, यानी कि बुखार वगैरह भी रहता है, और बस ऐसा ही है। और वज़न वेट बहुत ज़्यादा कम होने लगता है बॉडी का, और धीरे धीरे अगर इसका इलाज सही टाइम पे ना हो तो ये घातक यानी कि सीवर यानी कि देखा गया जानलेवा भी हो सकती है। तो ये हमारी है टोटल टीबी के बारे में। तो यहाँ पर आप समझ गए कि टीबी क्या होती है और इसी के ट्रीटमेंट में जिन दवाओं का हम यूज़ करते हैं उनको हम anti tubercular agents बोलते हैं। अब इसको थोड़ा सा टेक्निकल टर्म में समझें तो it is an infectious disease. अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है, टीबी हमारी क्या है, एक इन्फेक्टियस डिसीज है। अब इन्फेक्टियस का मतलब क्या है कि वो इन्फेक्शन के द्वारा हुई है, और जहाँ भी वर्ड आपका इन्फेक्टियस आता है इसका मतलब समझो कि ये हमें किसी ना किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से हो रहा है, यानी कि किसकी वजह से हो रहा है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई भी हमारे छोटे वाले जीव होंगे। तो ये टीबी हमको किसकी वजह से होता है, it is caused due to mycobacterium tuberculosis, यानी कि यहाँ पर एक हमारा बैक्टीरिया होता है जिसका नाम क्या है यहाँ पर माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस है। तो इसकी वजह से मेनली क्या होता है यहाँ पर टीबी हो जाता है। तो ये हमारा एक बैक्टीरिया है जो हमारा एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, तो इसी की वजह से बेसिकली क्या होता है यहाँ पर टीबी होता है, और इस माइक्रोब की वजह से ये हमारा क्या है इन्फेक्टेड डिसीज के अंदर यहाँ पे कहलाता है। अब इसके बाद बात की जाए कि टीबी आखिर हमको हो कैसे रहा है, मतलब मेनली किसी बंदे को हो कैसे रहा है। तो देखो इन्फेक्टेड है ये पता चल गया, बैक्टीरिया की वजह से होता है ये पता चल गया। अब यहाँ पर क्या होता है कि जैसे मान लो कोई भी ये बॉडी है तो ये जो बैक्टीरिया होगा ये हमें किसी भी पर्सन के द्वारा क्या होगा इस बॉडी के अंदर एंटर कर जाएगा। अब जैसे इस बॉडी के अंदर आएगा ये बेसिकली हमारे लंग्स के ऊपर जाके अटैक करता है, जो फेफड़े होते हैं हमारे वहाँ जाके। और यही रीज़न है आपको पता है जो सांस लेते हैं हम वो सब हमारे फेफड़े करते हैं, और जो खांसी कफ भी होता है वो भी हमारे फेफड़े डिपेंडेंट होते हैं। तो वो फेफड़े की वजह से मतलब जो हमारे लंग्स हैं इनमें जब इन्फेक्शन होता है इसी वजह से हमको खांसी काफ़ी ज़्यादा आने लगती है, ठीक है। तो यही है कि जो हमारे ये बैक्टीरिया है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस वाला, वो बेसिकली लंग्स के ऊपर जाके अटैक करता है सबसे ज़्यादा यूजुअली। लेकिन ये साथ में कुछ चीज़ों को और डैमेज करता है, जैसे ब्रेन हो गया, दिमाग पे भी असर करता है, किडनी वगैरह हो गया, तो कुछ और भी पार्ट है जिससे ये हमारी बॉडी को मतलब ख़राब कर सकता है। लेकिन जो मेन है वो हमारा क्या रहेगा, लंग्स रहेगा, यानी कि लंग्स को ये सबसे ज़्यादा मतलब नुकसान पहुँचाता है, ये समझ गया। उसके बाद ये खतरनाक क्यों है, डेंजरस, क्योंकि ये हमारी एक स्प्रेड होने वाली बीमारी है, मतलब जो ट्यूबरक्लोसिस है वो हमारी हवा के द्वारा फैलती है। अब आपको पता होगा हवा तो बहुत है। अब ऐसा समझो कि मान लो किसी बंदे को यहाँ पर क्या है टीबी हो गया, इन्फेक्शन है भाई। अब मान लो ये एक है जो हेल्दी पर्सन है वो इसके पास आया, बात ही कर रहा है, नॉर्मल बात कर रहा है, तो टीबी कैसे फैलता है कि मान लो ये बंदा या तो खांस दे भाई कफ, और आपको पता है जब खांसते हैं हम कुछ भी करें तो माउथ के अंदर के जो ड्रॉपलेट्स हैं, कुछ कुछ पार्टिकल्स है गीले वाले, वो हमारे इन्वायरमेंट में इधर उधर हो जाते हैं। या वो छींकेगा तो भाई छींकना तो आपको बताइए कि बहुत ही लंबे दूर तक मतलब हमारे छींक के कड़ पार्टिकल्स जाते हैं। थूक देगा तब भी इन्वायरमेंट के अंदर जो भी उसके अंदर के ड्रॉपलेट है वो आ जाएंगे, और बात करेगा तब भी माउथ से थोड़े थोड़े हमारे ड्रॉपलेट निकलते हैं। तो नुकसान क्या है कि जो हमारे ड्रॉपलेट्स हैं, अब मान लो इस बंदे को क्या है टीबी है, तो इस बंदे के अंदर जो बैक्टीरिया कौन सा होगा, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। और जब ये बंदा खांसेगा या कुछ भी बात करेगा कुछ भी करेगा तो इसके अंदर से जो ड्रॉपलेट है वो रिलीज होंगे, और जो हेल्दी पर्सन है वो भाई सांस तो ले रहा है, भाई हर कोई इन्वायरमेंट में सांस ले रहा है, तो वो जब ये इनहेल करेगा सांस लेगा उसके साथ में ये ड्रॉपलेट इसके अंदर चले जाते हैं, और इन ड्रॉपलेट्स में क्या होगा, हमारा बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, तो वो इस बंदे से इस बंदे के अंदर चला गया, तो अब ये वाला जो बंदा है ये भी हमारा क्या हो जाएगा, इन्फेक्टियस हो जाएगा, यानी कि ये भी क्या हो गया, अब इसको भी टीबी हो गया और ये भी खतरनाक। और यही रीज़न था कि टीबी बहुत ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि ये स्प्रेड होने वाली बीमारी, यानी कि ये फैलती है, बात करने से तक फैलती है, तो इसलिए ये थोड़ी ज़्यादा क्या हो जाती है, खतरनाक हो जाती है। ठीक है, अब इसके सिम्टम्स की बात करें तो टीबी के मतलब क्या क्या सिम्टम्स हैं, तो सबसे ज़्यादा इसमें आता है क्रॉनिक कफ, यानी कि सबसे ज़्यादा खांसी होने लगती है, हफ्ते भर से नहीं महीने तक खांसी होने लगती है, तो इसलिए क्रॉनिक कफ हो जाता है। और दूसरा है कई केस में ब्लड कंटेनिंग म्यूकस, यानी कि जो बलगम वगैरह म्यूकस थूक वगैरह बाहर निकलता है, तो कई केस में क्या होता है खून भी साथ में आने लगता है, तो ये एक पहचान है। फिर आता है फीवर, यानी कि फीवर काफ़ी मतलब रेगुलर सा ही रहता है, फीवर काफ़ी रहता है, वो एक है। फिर रात में पसीने आते हैं यानी कि नाइट स्वेट, और सबसे इंपॉर्टेंट है वेट लॉस, यानी कि वजन बहुत ही घटने लगता है। और स्टार्टिंग में इसको कंजप्शन वायरस की तरह, कंजप्शन बैक्टीरिया की तरह माना गया, यानी कि ये हमारी बॉडी में क्या करता है, वजन बहुत घटा देता है। तो ये भी एक टीबी के लक्षण है कि टीबी के जितने भी मरीज आप देखोगे वो मोस्टली हमारे सूखे साखे हो जाते हैं क्योंकि उनका वेट भी बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो ये थी हमारी बेसिकली नॉलेज इसी टीबी के बारे में। साथ में यहाँ पर दो चीज़ दी हैं, एक हमारी है लेटेंट टीबी, एक हमारी होती है एक्टिव टीबी। अब इनका जो क्या मतलब है ये आपको कमेंट करके बताना है, बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा नहीं है, थोड़ी बहुत आप भी मेहनत करो, कमेंट में मतलब सर्च करो जाके, और लेटेंट और एक्टिव टीबी से आप क्या समझते हो कमेंट्स में लिख के बताओ, या आप इन दोनों के डिफरेंस भी बता सकते हो कमेंट करके, आप अभी के अभी बताओ, ठीक है। थोड़ा बहुत देख के आप थोड़े बहुत अपनी भी मेहनत करो। अब हम समझते हैं यहाँ पर अपने इस वायरस के बारे में। तो ये बेसिकली जो हमारा एम बी टी यानी कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ये एक स्मॉल होता है, एरोबिक मतलब ऑक्सीजन की इसको ज़रूरत होती है, और नॉन मोटाइल मतलब बैकिलाई, बैकिलाई है जो मतलब टाइप्स होते हैं ना, बैकिलाइज कॉकाई, तो ये हमारा बैकिलाई टाइप का एक वायरस सॉरी बैक्टीरिया है। और ये मोटाइल नॉन मोटाइल है, मतलब ज़्यादा इधर उधर मूव नहीं करता, ये हम लोगों की वजह से ही स्प्रेड होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे रखा है तो ये अपने आप इधर उधर फैल रहा है, हम लोग जो बात कर रहे हैं हम लोग के ड्रॉपलेट की वजह से ये जो है इधर उधर स्प्रेड हो रहा है। उसके बाद बात करें तो ये अपने आप की जो ग्रोथ है वो लगभग सोलह से बीस घंटे में एक से दो बैक्टीरिया हो जाते हैं। अगर नॉर्मल देखा जाए तो जो बैक्टीरिया है वो नॉर्मली इससे कई ज़्यादा गुना मतलब डिवाइड होते हैं, लेकिन ये थोड़ा स्लो ही है, फिर भी ये खतरनाक है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। उसके बाद ये लिपिड सॉल्यूबल होता है तो ईजिली हमारे बॉडी बॉडी के अंदर चला जाता है। और एक और चीज़ है इसमें माइकोलिक एसिड की मतलब एक सेल वॉल के अंदर एक हमारे कंटेंट प्रेजेंट होता है जिससे हमारी सेल वॉल बनी होती है माइकोलिक एसिड। इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसको हम मारने वाले हैं आगे चल के। उसके बाद बात करें तो यहाँ पे चार और वेरिएंट दिए गए हैं, आपको पता है नए नए वेरिएंट आते रहते हैं। एक दिया माइकोबैक्टीरियम बोविस, एक दिया माइकोबैक्टीरियम अफ्रीकनम, एक दिया माइकोबैक्टीरियम कैनेटी और एक दिया माइकोबैक्टीरियम माइक्रोटी। तो ये इसके कुछ टाइप्स हो गए। तो यही था बेसिकली हमारे ट्यूबरक्लोसिस के बारे में। अब समझते हैं हम इसके ड्रग्स के बारे में। तो अब समझते हैं classification of anti tubercular agent. तो ये बेसिकली हमारे दो तरह से डिवाइड किए गए हैं। अभी हम अपने सिलेबस वाले बाद में देखेंगे, पहले जो एक्चुअल में डिवाइडेशन है वो हम समझेंगे। तो इनको हम दो तरह से डिवाइड कर सकते हैं। पहले हमारे आते हैं फर्स्ट लाइन ड्रग और सेकंड हमारे आते हैं सेकंड लाइन ड्रग। अब देखो नाम से समझ आ रहा है फर्स्ट लाइन, मतलब ये पहली रो में रहेंगे। मतलब किसी को यहाँ पे टीबी हो गया तो इसके लिए जो लाइन बनी है इलाज के लिए, तो पहले ये है, दूसरी ये है। तो ये जो हमारे हैं फर्स्ट लाइन ड्रग है, यानी कि अब अगर किसी को टीबी हुआ तो जो यूज़ होंगे सबसे पहले वो हमारे कौन से ड्रग होंगे, फर्स्ट लाइन वाले ड्रग। तो हम बोल सकते हैं कि फर्स्ट लाइन ड्रग हमारे प्रायोरिटी वाले ड्रग होते हैं, यानी कि किसी को टीबी होता है तो सबसे पहले इन ड्रग का यूज़ किया जाता है। सेकंड वाले वही ऑफिशियल बात है कि अगर मान लो फर्स्ट लाइन वाले हैं वो हमारे काम नहीं कर रहे किसी वजह से, या मान लो रेजिस्टेंस क्रिएट होता था। आपको पता है कि जब एक चीज़ का हम बार बार यूज़ करने लगते हैं तो उसी के फिर बैक्टीरिया वगैरह को क्या है उससे फिर बाद में फ़र्क नहीं पड़ता, वो उसके लिए पहले से तैयार हो जाता है, उसको आदत पड़ जाती है। Then हम जो है अपने थोड़े इंप्रूवमेंट करके न्यू जनरेशन यानी कि सेकंड लाइन वाले ड्रग को यहाँ पर देते हैं। तो इस तरह ये हमारे यहाँ पे काम करती है। अब अगर फर्स्ट लाइन ड्रग के बारे में देखें यहाँ पर, तो ये ऐसे ड्रग्स हैं जिनके पास हाई anti tubercular एफिकेसी है, यानी कि ये अच्छे खासे इफेक्टिव होते हैं हमारे टीबी के अपक, और दूसरा इनके पास टॉक्सिसिटी भी काफ़ी ज़्यादा कम होती है। एग्जाम्पल जैसे हमारा आइसोनियाजाइड हो गया, फिर रिफेम्पिसिन हो गया, फिर पायराजिनामाइड हो गया, फिर इथेमब्यूटल हो गया और स्ट्रेप्टोमाइसिन हो गए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें आइसोनियाजाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, रिफाम्पिसिन बहुत इंपॉर्टेंट है, सबके बारे में हम समझने वाले हैं। सेकंड लाइन ड्रग आपको पता है कि जब फर्स्ट लाइन वाले हमारे काम नहीं करते या बैक्टीरिया जो होता है हमारा, जो टीबी वाला बैक्टीरिया है वो इसके लिए अपने आप को तैयार कर लेता है, रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाती है। Then उस टाइम पर हम क्या करते हैं कि सेकंड लाइन वाले ड्रग अपने लेकर आते हैं और then वो उस बैक्टीरिया को जाके मारते हैं। लेकिन इनका नुकसान क्या है कि इनके पास लो एंटी ट्यूबर एफिकेसी होती है, यानी कि इनका जो एंटी ट्यूबर यानी कि एंटी ट्यूबर वाला इफेक्ट है वो काफ़ी कम होता है और इनकी टॉक्सिसिटी भी ज़्यादा होती है, यानी कि ये नुकसानदायक भी ज़्यादा होते हैं। यही रीज़न है कि मोस्टली केस में जो है वो कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है। जैसे मान लो ये हमारे हैं तो ये हमारे हेल्प करते हैं, लेकिन मान लो इसके लिए अगर बैक्टीरिया तैयार हो गया, रेजिस्टेंस क्रिएट हो गया, तो हम उस टाइम पर क्या करेंगे, एक ये ड्रग लिया और एक हमने इसका मिक्सचर दे दिया और मिलाकर हम दे देते हैं। तो इस तरह भी ये हमारे ड्रग यूज़ किए जाते हैं कॉम्बिनेशन में भी, और कई केस में ये साथ में भी यूज़ किए जाते हैं। तो ये सारी बातें आपको आगे मिल जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर बात करें तो सिंपल सी वही यहाँ पर लिखा है कि क्यों हम सेकंड लाइन का यूज़ करते हैं। तो सेकंड लाइन के एग्जाम्पल हमारे हैं पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड, जिसको हम शॉर्ट में पी ए एस बोलते हैं। फिर हमारा आता है इथियोनामाइड आता है, फिर साइक्लोसेरिन आता है, फिर कैनामाइसिन आता है, रिफाब्यूटिन आता है और कैप्रियोमाइसिन आता है। तो ये हमारे कुछ एग्जाम्पल्स हैं और ये बेसिकली एग्जाम्पल जो मैंने लिए हैं वो मैंने ये वाले लिए जो हमारे यहाँ पर लिखे, जिससे हम इनके बारे में भी अच्छे से यहाँ पर स्टडी कर पाएँ। तो अब हम अपनी पहली क्लास यहाँ पे समझेंगे अपने synthetic anti tubercular agents के बारे में। पहले नाम से अगर समझोगे तो यहाँ लिखा है सिंथेटिक, मतलब सिंपल है कि इनको हम लोगों ने बनाया है, किसी मॉडिफाई करके नेचुरल वाले को या कुछ भी करके हमने इनको बनाया हुआ ड्रग है, तो ये हमारे इसीलिए सिंथेटिक के अंदर आ जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपल देखा गया, सॉरी सॉरी एक क्लासिफिकेशन रह गई थी, ये तो आपने समझ लिया फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन वाले, लेकिन ये जो हमारी क्लासिफिकेशन है ये हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग है, जो हमारे यहाँ पर सिलेबस में दी हुई है। तो इसमें पहले आते हैं हमारे सिंथेटिक anti tubercular agent. तो सिंथेटिक नाम से सिंपल समझ आ रहा है कि यहाँ पर क्या हो रहा है हमारा कि ये ऐसे ड्रग्स हैं जिनको सिंथेसाइज किया गया, मतलब बनाया हुआ है टोटली, किसी को मॉडिफाई करके या किसी को आपस में मिला के सिंथेसिस प्रिपरेशन इन सब के द्वारा ये बनाए गए हैं। तो इसमें हमारा आइसोनियाजाइड आता है, इथियोनामाइड आता है, इथाम्ब्यूटॉल आता है, पायरिनामाइड आता है और पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड यानी कि पी ए ऐसा आता है। और ये वाला जो ड्रग है इस पर स्टार है और ये वाला ड्रग है इस पर स्टार है हमारा। फिर एंटी ट्यूबर एंटीबायोटिक्स आते हैं। तो ये हमारे क्या है कि ये एंटी ट्यूबर यानी कि टीबी को ठीक करने वाले ऐसे ड्रग है जिनका नेचर बेसिकली क्या है, एंटीबायोटिक्स है। यानी कि ये अपने मतलब प्राकृतिक रूप में एंटीबायोटिक, लेकिन ये काफ़ी हद तक जो है एंटी टीबी वाले ड्रग को भी मार देते हैं। तो इसीलिए ये हमारे एंटी ट्यूबरक्यूलर एंटीबायोटिक रूप में जाने जाते हैं। इसमें एग्जाम्पल है रिफाम्पिसिन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फिर रिफाब्यूटिन है, फिर साइक्लोसेरिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, फिर कैप्रियोमाइसिन है। इसकी स्पेलिंग आप जो है करेक्ट कर लेना यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो अब हम अपना जो है पहले क्लास की पहली ड्रग को समझते हैं, वो हमारी है आइसोनियाजाइड, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी हमको सिंथेसिस भी यहाँ पे पढ़नी पड़ेगी। तो आइसोनियाजाइड को हम आल्सो जो है आइसोनिकोटिनिक एसिड हाइड्राजाइड नाम से जानते हैं, इसको शॉर्ट में हम I N H भी बोलते हैं, ठीक है। बाकी देखा गया तो ये हमारा फर्स्ट लाइन ड्रग है जो काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद देखा गया तो केमिकली इसको हम पायरिडीन फोर कार्बोहाइड्राजाइड नाम से जानते हैं, ये आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। ये पायरिडीन की रिंग है हमारी, ये हाइड्रोजन वाले हमारा जोड़ा गया था और इसीलिए इसको हम जो है पायरिडीन फोर कार्बोहाइड्राजाइड नाम से जानते हैं। ये हमारा फोर कार्बोहाइड्रेट हो गया, ठीक है, ये आप यहाँ देख लेना। उसके बाद अब हम समझते हैं इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, वो है हमारा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की आखिर ये हमारा काम कैसे करता है। तो पहली बात है कि ये हमारा बैक्टीरियोसाइडल नेचर का होता है उन बैक्टीरिया के लिए जो हमारे काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रहे होते हैं। अब ये सीन क्या आ गया, आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा, चलिए यहाँ पे समझते हैं। मान लो ये हमारी एक ह्यूमन बॉडी है और यहाँ पे ये हमारा एक बैक्टीरिया आ गया। अब मान लो कि ये हमारा किसी के अंदर बैक्टीरिया आया और ये बैक्टीरिया अपने आप को रैपिडली ग्रो कर रहा है, यानी कि एक से दो बढ़ रहा है, दो से चार बढ़ रहा है, इस तरह वो क्या है अपने आप को ग्रो करता जा रहा है। तो जब ये वाली कंडीशन होगी, जब बैक्टीरिया अपने आप को ग्रो कर रहा है, इस टाइम पर अगर हम ये आइसोनियाजाइड वाला अपना ड्रग देंगे तो वो यहाँ पर बैक्टीरियोसाइडल की तरह काम करेगा, यानी कि जो ग्रो कर रहे हैं उनको क्या कर देगा, यहाँ पे किल कर देगा और एज अ साइडल की तरह पकड़ेगा। अब मान लो कि यहाँ पर कोई बैक्टीरिया ऐसा है जो हमारी बॉडी में तो आ गया लेकिन वो रेस्टिंग कंडीशन में, मतलब बन बून के वो एक साइड में बैठा हुआ है, तो यहाँ पर क्या करेगा कि यहाँ पर जो आइसोनियाजाइड है वो हमारा बैक्टीरियोस्टैटिक की तरह काम करेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि वो इसको जाके पूरा मार देगा, लेकिन हाँ इसकी ग्रोथ को रोक देगा। और ग्रोथ को रोकने का मतलब क्या है कि अब जो इस तरह हमारा स्प्रेड करेगा वो स्प्रेड नहीं कर पाएगा और यहाँ पर हमारी ग्रोथ रुक जाएगी। हमको ये दोनों ही केस में देखा गया भाई हमारी जो बॉडी है वो तो ठीक ही हो रही है, यहाँ पर हमने मार दिया जो भाई तेज तेज बढ़ रहे थे, तो भाई सिंपल है कि मारना भी जरूरी है, मार दिया। लेकिन यहाँ पे कोई रुका हुआ है तो हमने क्या किया, उसको एक तरह से मान लो ये बैक्टीरिया है हमारा जो रुका हुआ था तो हमने इसको ऐसे कैद कर दिया, यानी कि इसकी ग्रोथ को रोक दिया, तो ये हमारे बैक्टीरियोस्टैटिक हो गए। तो आइसोनियाजाइड हमारा दोनों तरह से इफेक्ट करता है, एज अ बैक्टीरियोसाइडल भी और एज अ बैक्टीरियोस्टैटिक भी। बैक्टीरियोसाइडल फॉर ग्रोइंग बैक्टीरिया जो काफ़ी ज़्यादा तेजी से बढ़ रहे थे, और बैक्टीरियोस्टैटिक रेस्टिंग बैक्टीरिया के लिए जो स्लोली मतलब एक जगह रुके हुए थे या स्लोली वाले थे, ठीक है। ये आप कहानी समझ गए। अब सेकंड केस समझते हैं यहाँ पर कि जो हमारा ये आइसोनियाजाइड है वो हमारा प्रो ड्रग की तरह काम करता है। अब प्रो ड्रग के बारे में आप जानते हो कि ये हमारे ऐसे ड्रग्स होते हैं जो बेसिकली स्टार्टिंग के टाइम पे इनएक्टिव होते हैं, लेकिन ये अंदर जाने के बाद एक्टिव कंडीशन में आ जाते हैं। अब समझो ये कैसे हमारे काम करते हैं।
तो लेट करो कि ये हमारा क्या है, बैक्टीरिया है, पूरे बैक्टीरिया हमने यहाँ बना दिया शॉर्ट में। अब ये हमने लिया आइसोनियाजाइड और इसको हम I N H नाम से भी लिख सकते हैं। तो यहाँ मैंने लिख दिया I N H मतलब आइसोनिकोटिनिक हाइड्राजाइड, निकोटिनिक एसिड हाइड्राजाइड ये बन गया। अब ये हमारे इस जो बैक्टीरिया है, अब देखो होता क्या है, ये हमारी ह्यूमन बॉडी है, तो हमने ये ड्रग खाया, इस ह्यूमन बॉडी के अंदर गया। अब ह्यूमन बॉडी के अंदर जो हमारा ड्रग है वो अपने टारगेट ऑफ साइट पे जाने के बाद क्या करेगा, जहाँ पे ये बैक्टीरिया प्रेजेंट है उस बैक्टीरिया के पास चला जाता है। तब तक वो हमारा ड्रग है इनएक्टिव कंडीशन में। और जब वो बैक्टीरिया, मान लो ये हमारे ह्यूमन बॉडी का ये पेट है या कहीं पर मान लो लंग्स के पास में मान लो हमारा ये बैक्टीरिया है, ठीक है, लंग्स के पास में हमारा बैक्टीरिया। अब ये बैक्टीरिया हमने यहाँ उठा लिया, तो अब जो हमारा ड्रग था वो हमने पहले खाया, स्टमक में गया, एब्जॉर्ब होकर लंग्स वगैरह में गया, और लंग्स में जाने के बाद जो हमारा ये बैक्टीरिया था इस बैक्टीरिया के अंदर वो एंटर कर गया। अब जो हमारा ये ड्रग था जो अब तक इनएक्टिव था वो अब अपने आप को एक्टिव करेगा। और एक्टिव कैसे करेगा, बैक्टीरिया के अंदर ही एक एंजाइम प्रेजेंट होता है जिसका नाम है कैटालेज पेरोक्सीडेज, और जिसको शॉर्ट में कैट जी नाम से भी जानते हैं। तो ये जो एंजाइम है, ये एंजाइम क्या करेगा, ये बेसिकली हमारे इस I N H यानी कि हमारे इस आइसोनियाजाइड को एक्टिवेट कर देगा। और एक्टिवेट करने के बाद क्या होगा कि ये हमारे जो बैक्टीरिया इसके अंदर कुछ और एंजाइम्स होते हैं उनके साथ जाके बाइंड करेगा। और बाइंड करने के बाद क्या करेगा, जो हमारा बैक्टीरिया होता है उसमें एक होता है माइकोलिक एसिड होता है। क्या होता है अभी मैं आपको बता दूंगा। तो इस माइकोलिक एसिड को जाके क्या कर देगा, इनएक्टिवेट कर देगा। और जैसे ये माइकोलिक एसिड हमारा इनएक्टिवेट हो जाता है, ये बेसिकली क्या करता है, सेल वॉल को बनाने का काम करता है। अब ये जो हमारी माइकोलिक एसिड है ना, आपने कहा होगा पहली बार आप बहुत लोग सुन रहे होंगे, तो जितनी भी हमारी सेल वॉल थी बाकी के बैक्टीरिया की जो हम अब तक पढ़ते आ रहे थे एंटीबायोटिक वगैरह कहीं पर, तो उनमें ये प्रेजेंट नहीं होता है। जो माइकोलिक एसिड है एक्चुअल में ये स्पेशली जो हमारे ट्यूबरक्लोसिस वाले बैक्टीरिया होते हैं उन्हीं की सेल वॉल के अंदर प्रेजेंट होता है, और ये बैक्टीरिया उनकी सेल वॉल को बनाने में हेल्प करता है। तो जो हमारे आइसोनियाजाइड है वो बेसिकली क्या करते हैं, वो इस माइकोलिक एसिड की सिंथेसिस को कम कर देते हैं या रोक देते हैं। और जब माइकोलिक एसिड रुक जाता है तो ये हमारा जो सेल वॉल बन रहा था इस वाले बैक्टीरिया की, वो हमारी डिग्रेड हो जाएगी। अब आपको बताया जब सेल वॉल ही नहीं होगी तो कोई बैक्टीरिया हमारा ग्रो ही नहीं करेगा और वो बैक्टीरिया हमारा किल यानी कि वहाँ पर क्या कर जाएगा, डेथ कर जाएगा, सेल हमारा डेथ हो जाएगा। तो इस तरह हमारा ये आइसोनियाजाइड काम करता है कि ये बेसिकली हमारे बॉडी के अंदर जाता है, इनएक्टिव होता है, लेकिन जैसे ये बैक्टीरिया के अंदर जाता है वहाँ पर बैक्टीरिया के अंदर एक एंजाइम होता है कैटजी, उससे वो एक्टिवेट हो जाता है। और एक्टिवेट होने के बाद वो बेसिकली माइको माइकोलिक एसिड जो होता है उसको जाके डिक्रीज करेगा, सिंथेसिस को रोकेगा, जो हमारा सेल वॉल को बनाता है। तो सेल वॉल भी हमारी कम हो गई, और जब सेल वॉल कम हो गई तो बैक्टीरियल ग्रोथ कम हो गई और बैक्टीरिया हमारे जाके किल हो जाता है। तो ये था हमारा शॉर्ट मैकेनिज्म इसी आइसोनियाजाइड के बारे में। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब यहाँ पर एक हमारा लॉन्ग में मैकेनिज्म आता है जो बेसिकली हमारा Pharmacology के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहेगा, क्योंकि ये थोड़ा शॉर्ट हो गया तो मेडिकेम के अकॉर्डिंग ठीक है। कुछ नहीं करना, सिंपल है कि यहाँ पर मान लो ये I N H था, ये हमारे इस ये पूरा का पूरा हमारे बैक्टीरिया के अंदर समझो बैक्टीरिया के अंदर चला गया। जो हमारा कैट जी था, जो हमारा ये एंजाइम था, इसने इसको एक्टिवेट किया और एक्टिवेट करके इसने इसको किस में कन्वर्ट किया, आइसोनिकोटिनिक एसाइल में जाके कन्वर्ट कर दिया। अब ये आइसोनिकोटिनिक जो एसाइल हमारा बन गया कन्वर्ट, यानी कि ये एक्टिव फॉर्म में हमारा पहुंच गया। तो ये एक्टिव होने के बाद यहाँ पर जो एन ए डी एच प्रोटीन होगी हमारी, इसके अंदर जो एनर्जी वगैरह होती है इस बैक्टीरिया के अंदर, उसके जाके कपल हो जाएगा और कपल होने के बाद ये बना देगा निकोटिनॉइल एन ए डी एडक्ट बन जाएगा। और जैसे ये बन जाता है, ये हमारा इस बैक्टीरिया के अंदर एक एंजाइम होता है हमारा enol acyl carrier protein reductase enzyme होता है, तो ये हमारा इसके साथ जाके बाइंड कर जाएगा और जैसे इसके साथ जाके बाइंड कर जाएगा ये फैटी एसिड की सिंथेसिस को रोक देगा और जब फैटी एसिड नहीं बनेगा तो माइकोलिक एसिड भी नहीं बनेगा और जब माइकोलिक एसिड नहीं बनेगा तो सेल वॉल भी नहीं बनेगी और जो हमारा बैक्टीरिया था वो हमारा किल कर जाएगा। तो ये लॉन्ग में मैंने बताया कॉलोजी के अकॉर्डिंग। अगर आपको ये थोड़ा भी डाउट लग रहा हो कुछ भी हो तो इसको आप बिल्कुल छोड़ो, आप सिंपल इतना याद रखो कि आइसोनियाजाइड आया, एक्टिवेट हुआ इस वाले एंजाइम यानी कि कैटजी की मदद से, फिर जो हमारा सेल था इसके अंदर जाके एक्टिवेट होने के बाद कुछ उसके एंजाइम्स के साथ वो बाइंड किया, एग्जाम्पल लिख दिया, आप चाहो लिखना मना कोई बात नहीं। और एंजाइम को इसने क्या किया, एंजाइम के साथ बाइंड होने के बाद उसने माइकोलिक एसिड को मतलब डिक्रीज कर दिया या सिंथेसिस को रोक दिया, और माइकोलिक एसिड रुक गया तो सेल वॉल रुक गई, सेल वॉल रुकी तो बैक्टीरिया ग्रोथ रुक गई और बैक्टीरिया हमारा किल कर गया। इस तरह आप शॉर्ट में मैकेनिज्म को याद कर सकते हो। अब बात करते हैं हम इसके सिंथेसिस के बारे में। तो यहाँ पर हमने शॉर्ट में ही सिंथेसिस देख लिया। तो इसमें सबसे पहले हमको लेना है फोर मिथाइल पायरिडीन लेना है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा one two three four, four position पे हमारा एक मिथाइल ग्रुप है, फोर मिथाइल पायरिडीन। अब इसकी हम करा देते हैं ऑक्सीडेशन। अब आपको बताया ऑक्सीडेशन जब भी होता है तो हमारी क्या होती है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारे ऑक्सीजन ऐड हो जाएंगे। अब जब यहाँ पर हम ऑक्सीजन ऐड करेंगे तो सी ओ ओ एच बन जाएगा और ये जो हमारा कंपाउंड है ये बन जाएगा आइसोनिकोटिनिक एसिड बन जाएगा, जिसमें हमारे ये जुड़ गए। अब हम इसके करा देते हैं हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन। अब जब हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ से हमारे एक एच निकलेगा और एक एच यहाँ से निकलेगा, दो एच हो गए और एक ओ यहाँ से निकलेगा, हमारा निकल जाएगा यहाँ पर माइनस एच टू ओ निकल जाएगा और यहाँ से हमारा N H N H two जाके इस पे जाके जुड़ जाएगा। तो यहाँ से ये दो चीज़ निकल गई, यहाँ से एक एच हमारा निकल गया और माइनस एच टू ओ, एक एच, एक एच, दो एच, एच टू और एक ओ एच टू ओ। उसके बाद सी ओ बचा, सी ओ यहाँ जुड़ गया, उसके बाद यहाँ N H N H two, N H N H two यहाँ जाके जुड़ जाएगा। तो ये हमारा बन जाएगा आइसोनियाजाइड बन जाएगा यहाँ पर। तो ये आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अब इसके यूजेस की बात करें तो ये बेसिकली हमारा ट्यूबरक्लोसिस में मतलब ट्रीट करने में हेल्प करेगा। उसके बाद ये लेटेंट और एक्टिव टीबी दोनों। अब जिसको लेटेंट एक्टिव नहीं पता कमेंट जाके देखो, बहुत लोगों ने इसका आंसर लिख दिया होगा और नहीं लिखा तो जाके लिखो यार, देखो थोड़ा बहुत आप भी रिसर्च करके थोड़ा बहुत करो, मेहनत करो, अच्छा लगता है, थोड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है। उसके बाद बात करें तो ये हमारा यूज़ होता है ट्रीटमेंट, एक माइकोबैक्टीरियम एवियम कॉम्प्लेक्स भी होता है, ये भी हमारा उसी माइकोबैक्टीरियम का एक वो है जिसके द्वारा जो डिसीज होगी उसको ये ठीक करेगा। तो बस आप ऐसे समझ लो। उसके बाद अगर हम इसके सार की बात करें यहाँ पर तो देखो सार मैंने वैसे लिखा नहीं यहाँ पर, आप चाहो तो बना बना के लिख देना। पायरिडीन रिंग हमारी हेल्पफुल होती है, हाइड्रोजन रिंग हमारी हेल्पफुल होती है, और यहाँ पर हम क्या करते हैं थोड़ा बहुत यहाँ पे ग्रुप वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो आप इस तरह सार देख लेना, वरना अगर आप लोग कमेंट करके बोलोगे सार चाहिए चाहिए तो मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा आइसोनियाजाइड और पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड का सार मैं आपको उस वीडियो में दे दूंगा। तो यही था बेसिकली हमारा आइसोनियाजाइड के बारे में, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अब हम सेकंड समझते हैं अपना इथियोनामाइड के बारे में। तो देखो जो हमारा मेन था वो मैंने आपको बता दिया, ये शॉर्ट शॉर्ट है, आप इसको समझते जाओ कि ये भी सेकंड लाइन ड्रग हमारा होता है, प्रो ड्रग होता है जो हमारे इसके द्वारा एक्टिव होगा। मैकेनिज्म हमारा सेम है कि ये यहाँ जाएगा, उसके बाद एक्टिव होगा, एक्टिव होने के बाद ये माइकोलिक एसिड को डिक्रीज करेगा, सेल वॉल को रोकेगा और इस तरह ये हमारा काम करता है। स्ट्रक्चर आपको यहाँ दिख जाएगा। उसके बाद ये भी बैक्टीरियोस्टैटिक और साइडल दोनों हो सकता है ये, पर ये कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है, ज़्यादा मात्रा में दोगे तो साइडल होगा, कम में दोगे तो स्टैटिक होगा। थर्ड हमारे यहाँ पर आता है इथेमब्यूटेनॉल आता है, तो ये हमारा फर्स्ट लाइन वाला ड्रग है और ये बेसिकली बैक्टीरियोस्टैटिक होता है। अब ये आपको यहाँ स्ट्रक्चर दिख जाएगा। अब ये काम कैसे करता है इसको हम यहाँ देख लेते हैं। क्या उनका नाम है, इथेमब्यूटॉल, आप इसको याद रखना। अब ये बेसिकली क्या करता है कि जो इथेमब्यूटॉल है, जैसे ही ये हमारी बॉडी में आता है, बॉडी में आने के बाद ये क्या करता है, बैक्टीरिया के अंदर जाता है। ये बैक्टीरिया में क्या करता है, एक हमारा होता है एरिवोनोगैलेक्टॉन। अब एरिनोगैलेक्टॉन क्या होता है, ये एक पॉलीसैकेराइड होता है जो बेसिकली बैक्टीरिया की सेल वॉल बनाने में हेल्प करता है। तो यहाँ पर आप सिंपल देखो, आप ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, अंदर मत घुसो, इतना समझो कि ये हमारा जो एरेबिनोगैलेक्टॉन था ये एक हमारा ऐसा सब्सटेंस है जो बेसिकली पॉलीसैकेराइड होता है, यानी कि हमारा पॉलीसैकेराइड है। अब पॉलीसैकेराइड आप समझ सकते हो, थोड़ा सा बड़ा पार्टिकल्स होगा हमारा, और ये बेसिकली क्या करता है, सेल वॉल को बनाने में हेल्प करता है। ये हमारा ऐसा सबस्टांस होता है। तो इथाम्ब्यूटॉल क्या करेगा, वो इसकी बायोसिंथेसिस को रोक देगा कि अब हमारा ये नहीं बन पाएगा, और जब ये नहीं बनेगा तो हमारी पॉलीमराइजेशन नहीं होगी सेल वॉल में, यानी कि सेल वॉल हमारी नहीं बन पाएगी। और जब सेल वॉल नहीं बन पाएगी तो बैक्टीरिया की ग्रोथ भी नहीं होगी, और जब बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं होगी तो भाई ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे हमारा जो सेल था वो हमारा क्या हो जाएगा, भाई सेल ग्रोथ रुक गई तो हमारे यहाँ पर क्या होगा, बैक्टीरियो स्टैटिक वाला इफेक्ट आ गया। तो इस तरह हमारा इथेमब्यूटॉल काम करता है। साथ में इथेमब्यूटॉल का एक और काम होता है कि ये हमारा आरएनए सिंथेसिस को भी रोक देता है, और जब आरएनए सिंथेसिस रुक जाएगी तो भाई रेप्लिकेशन नहीं होगी, और रेप्लिकेशन किसी भी बैक्टीरिया को बढ़ाने के लिए, ग्रो करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो जब रेप्लिकेशन नहीं होगी तो ऑटोमेटिक हमारी बैक्टीरियल ग्रोथ की ब्लॉकेज हो जाएगी, और यहाँ जाके हमको स्टैटिक वाला इफेक्ट जो अपना यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये था हमारा इथेमब्यूटॉल के बारे में। फोर्थ हमारा इसमें आता है पायराजिनामाइड। तो ये भी हमारा फर्स्ट लाइन ड्रग है और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये बेसिकली हमारा पायराजिनोइक एसिड का डेरिवेटिव होता है, उससे बनाया जाता है, और ये हमारा बैक्टीरियोसाइडल होता है। आप चाहो एक छोटा सा चार्ट बना सकते हो कि उसमें आप लिख लो कि बैक्टीरियोस्टैटिक कौन कौन से ड्रग होते हैं और बैक्टीरियोसाइडल कौन कौन से होते हैं। उसके बाद इसमें ये आपको स्ट्रक्चर दिख जाएगा, और इसी को पायराजिन टू कार्बोक्सामाइड भी बोल सकते हैं। उसके बाद ये भी हमारा प्रो ड्रग की तरह काम करता है। मैकेनिज्म समझते हैं कैसे काम करता है। तो वही पायराजिनामाइड है, बॉडी के अंदर जाएगा, बॉडी के अंदर जाने के बाद जो भी इसका बैक्टीरिया है, लंग्स के अंदर जो बैक्टीरिया है उसके अंदर जाएगा, और वहाँ पर जाने के बाद एक एंजाइम होता है पायराजिनामिडेस, ए ऐसी लग गया तो ये एंजाइम है। तो पायराजिनामिड में जो एंजाइम है वो बेसिकली पायराजिनामाइड को पायराजिनोइक एसिड में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि जिसका जो डेरिवेटिव है उसमें ये कन्वर्ट हो जाता है। अब ये जो पायराजिनोइक एसिड में कन्वर्ट हो गया तो अब ये क्या करेगा, ये एंजाइम हमारे जो फैटी एसिड सिंथेस वन था इसको इनहिबिट कर देगा। अब आपको पता है ये वाला एंजाइम नाम से समझो फैटी एसिड सिंथेज है, तो वही फैटी एसिड को ही बनाएगा। तो अगर इस एंजाइम को रोक देंगे हम, एंजाइम क्यों है ए एस ई लास्ट में लगा है, तो अगर ये एंजाइम रुक जाएगा तो फैटी एसिड की सिंथेसिस भी रुक जाएगी, और जब फैटी एसिड नहीं बनेगा तो माइकोलिक एसिड नहीं बनेगा, और माइकोलिक एसिड नहीं बनेगा तो बैक्टीरिया की ग्रोथ भी रुक जाएगी, सेल वॉल रुक जाएगी, और इस तरह हमारा ये जो है ये अपना बैक्टीरियोसाइडल इफेक्ट अपना देता है, यानी कि ये बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। उसके बाद बात किया गया है सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि जो पायराजिनामाइड की स्पेशली है क्या है कि ये हमारा बेसिकली क्या करता है, स्लोली मल्टीप्लाइंग इंट्रासेलुलर बैकिलाई होता है, उनके ऊपर ये क्या करता है, इफेक्ट करता है। अब ये हमारे ऐसे स्पेशल क्यों है, सिंपल सी बात है कि जो हमारे बाकी की ड्रग है ना वो इन वाले जो हमारा जो ये वाली हमारी बैकाई है ये भी हमारी मतलब टीबी का ही एक पार्ट है, उसके खिलाफ बाकी ड्रग हमारे एक्टिव नहीं हो पाते, क्योंकि ये बेसिकली क्या होता है, ये एक एसिडिक एनवायरनमेंट के अंदर प्रेजेंट होता है मैक्रोफेज वगैरह, यानी कि ये हमारा एसिडिक एनवायरनमेंट प्रेजेंट होता है। तो जो बाकी ड्रग है उनका क्या मीनिंग होता है कि वो हमारे एसिडिक एनवायरनमेंट में कोई खत्म हो जाएंगे, कोई डैमेज हो जाएंगे, डैमेज हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर जो हमारा पायरिनामाइड है इसका नेचर ही है कि ये भाई हमारा एसिडिक पीएच में ही काम करेगा। तो जब हम इसको देंगे तो ये हमारा कोने कोने में जाके सफाई करेगा, और कब कोने कोने में ऐसे कोने में जाएगा, यहाँ पर इन्वायरमेंट एसिडिक है तो भाई इसको तो पसंद है एसिडिक एरिया, तो ये यहाँ जाएगा और यहाँ पर जो छुपा हुआ हमारा इंट्रासेलुलर यानी कि सेल के अंदर का जो भी हमारा जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है वहाँ जाएगा और उस वाले बैक्टीरिया को मारेगा, और इसके बाद वो हमारे टीबी को ठीक करेगा। यानी कि ये प्रोड्रग क्या होता क्योंकि ये एक तो हमारा एसिडिक एनवायरनमेंट जाके एक्टिव होता है वहीं काम दिखाएगा, दूसरा ये हमारा पायराजिनामिडेज एंजाइम की मदद से एक्टिवेट होता है और ये बैक्टीरिया के अंदर जाके बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। तो इस तरह ये हमारा काम करता है यहाँ पे। तो अब अगर हम यहाँ पे अपने पांचवे के बारे में समझे तो हमारा आता है पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारा सेकंड लाइन वाला ड्रग है, मतलब इसको जब पहले वाले के साथ कॉम्बिनेशन में यूज़ करेंगे या इसको बाद में यूज़ करते हैं। तो ये अमीनो बेंजोइक एसिड एक तरह से इसको बोल सकते हैं। बाकी इसका केमिकली नाम आपको दिख जाएगा four amino two hydroxy benzoic acid, यानी कि यहाँ पर दिखा तो क्या निकलेगा, फोर पोजिशन पे अमीनो है और टू पोजिशन पे एक हाइड्रोक्सी ग्रुप है और ये पूरा सी ओ एच है, इसको शॉर्ट में सी ओ एच बोलेंगे। तो ये हमारा क्या है, बेंजोइक एसिड हो गया, ठीक है। उसके बाद इसके मैकेनिज्म की बात करें तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगा क्योंकि इस पर भी हमारा स्टार लगा हुआ है। तो ये हमारा है एक फोलेट सिंथेज इनहिबिटर्स है जो बैक्टीरिया बैक्टीरियोस्टैटिक नेचर में होता है। कैसे होता है सारा कुछ समझते हैं। तो देखो आपको बताया कि कोई भी हमारा जो बैक्टीरिया होता है उसके अंदर जो प्रोटीन सिंथेसिस होती है, तो प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर कुछ हमारी प्रोसेस चलती है। क्या चलती है, तो यहाँ पर एक होता है पिटेरिडिन और एक होता है पावा, ये दोनों मिलकर हमारा बनाते हैं डाईहाइड्रोपिटेरिक एसिड। अब जो डाईहाइड्रोपिटेरिक एसिड है वो बेसिकली हमारा डाईहाइड्रोफोलेट सिंथेसिस की मदद से डाईहाइड्रोफोलिक एसिड बनाता है, जिसको हम डी एच एफ बोलते हैं। फिर यही हमारा सेम क्या करता है, यहाँ पर फॉलेट सिंथेसिस की मदद से टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड बनाता है, इसको हम टी एच एफ बोलते हैं। और then ये जाके हमारे डीएनए और आरएनए की सिंथेसिस करते हैं, और इनके बाद जाके हमारा जो बैक्टीरिया है उसकी प्रोटीन बनती है, सिंथेसिस होती है यहाँ पे, और धीरे धीरे यहाँ पर क्या होता है आप जानते ही हो भाई, सिंपल हमारा बैक्टीरिया जो है वो ग्रो करता है। सॉरी एक तरह से ये हमारे प्रोटीन में नहीं, एक तरह से ये हमारे क्या कहते हैं न्यूक्लिक एसिड, क्योंकि डीएनए और आरएनए की सिंथेसिस कर रहे हैं तो न्यूक्लिक एसिड में ये डिवीजन करेंगे और हमारे सेल्स जो बैक्टीरिया का सेल है उसको ग्रो करेंगे, दो पार्ट्स में डिवाइड करने का काम करते हैं। तो आपको बताया डीएनए और आरएनए हमारे जेनेटिक मटेरियल है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो हमारा ये है पैस है यानी कि पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड है, इसका बेसिकली काम क्या होता है कि ये हमारा इसका एनालॉग होता है, यानी कि जो पावा है इसी की तरह सेम दिखने में सारा कुछ इसका लगभग सेम होता है। तो ये क्या करता है, ये इसकी जगह जाके यहाँ पे अटैच हो जाता है और जब ये यहाँ जाकर अटैच हो जाता है तो जो हमारा डाई हाइड्रोपिटोरिक एसिड सिंथेस है इसको जाके ये इनहिबिट कर देगा। और जब इसको जाके ये इनहिबिट कर देगा तो इससे क्या होगा, अब जो हमारा डाई हाइड्रोपिटोरिक एसिड था वो बनना क्या हो जाएगा, यहाँ पे बंद हो जाएगा। और जब ये बनना बंद हो जाएगा तो ना बनेगा हमारा डाईहाइड्रोफोलिक एसिड, ना बनेगा टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड। मतलब क्या है कि इसने हमारा फॉलिक एसिड सिंथेसिस को रोक दिया और इसीलिए इसको हम जो है फॉलेट सिंथेस इनहिबिटर भी बोलते हैं। यानी कि ये हमारा जो यहाँ पे एंजाइम आता है फॉलेट सिंथेस इनहिबिटर, यानी कि फॉलिक एसिड की सिंथेसिस को रोक दिया। और जब फॉलिक एसिड ही नहीं बनेगा तो हमारा डीएनए आरएनए भी नहीं बनेगा, और जब डीएनए आरएनए नहीं बनेगा तो कोई भी बैक्टीरिया ग्रोथ तो वैसे भी नहीं करेगा। तो इस तरह हमारे ये पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड अपना काम करते हैं। बात करते हैं सिंथेसिस की, तो इसकी देखो सिंथेसिस आपको अलग अलग बहुत जगह मिल जाएंगी। यहाँ मैंने तीन स्टेप वाली ले रखी है। तो पहले नंबर पर क्या करना है, यहाँ लेना है हमें टू हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड, जिसको सैलिसिलिक एसिड भी बोलते हैं। यहाँ पे एक सी ओ एच ग्रुप है, यहाँ ओ एच ग्रुप है। अब इसको हम एच एन ओ थ्री यानी कि यहाँ पे नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट कराएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, देखो एक एच यहाँ से और एक ओ यहाँ से और एक यहाँ पर हमारा क्या है सिंपल, हाँ नीचे देखा जाए एक एच यहाँ से निकलेगा, तो एक एच, एक एच, दो एच और एक ओ, यानी कि एच टू ओ हमारा बाहर निकल गया। बचा यहाँ पे क्या एन ओ टू बचा, क्योंकि ओ एक ओ निकल गया इसके साथ में एन ओ टू बचा, तो वो हमारा यहाँ पे जाके जुड़ जाएगा। तो अब ये हमारा क्या बन जाएगा, जो नाम था टू हाइड्रोक्सी, टू हाइड्रोक्सी था, सिंपल ये बेंजोइक एसिड था, लेकिन यहाँ पे क्या है two hydroxy four nitro, one two three four, four point nitro group है, तो two hydroxy four nitro benzoic acid बन गया। अब ये जो हमारा है पूरा, इसकी हम करा देते हैं रिडक्शन। रिडक्शन क्यों करानी है, रिडक्शन में क्या होगा, ऑक्सीजन हटेगा और हाइड्रोजन जुड़ेगा। तो जैसे ही यहाँ से रिडक्शन होगी, ये ऑक्सीजन हमारे यहाँ से हट जाएंगे और यहाँ पे हमारे एन एच टू, दो एच टू जुड़ जाएंगे और हमारा बन जाएगा पैरा अमीनो सैलिसिलिक एसिड बन जाएगा, जिसको हम पैस बोलते हैं। तो यही थी हमारी इसकी सिंथेसिस। इसका भी जो वो है सार है, वो आप या तो ऐसे बना बना के लिख देना, ये इंपॉर्टेंट है वो है, थोड़ा बहुत चेंज करेंगे ये हो जाएगा, या फिर आप क्या कर सकते हो, आप कहीं से देख लेना, वरना आप कमेंट करोगे तो मैं इसका सार भी छोटे छोटे में करा दूंगा। यूजेस की बात करें तो ये हमारा टीबी के ट्रीटमेंट में हेल्प करता है, उसके बाद ये कई केस में इन्फ्लामेटरी बॉवल डिसीज में भी हमारी हेल्प करता है। तो ये थे बेसिकली हमारे पूरे के पूरे सिंथेटिक anti tubercular agents के बारे में। अब हमारी सेकंड क्लास इसके अंदर आती है, वो आती है हमारी एंटी ट्यूबरकुलर एंटीबायोटिक्स के बारे में। तो देखो इसको मैं डिटेल्स में नहीं कराने वाला हूँ कि इनके बारे में आप सबको पहले से पढ़ चुके हो, यानी कि आपने देखा होगा स्ट्रेप्टोमाइसिन आप पहले से जानते हो और एंटीबायोटिक को आप जनरली पहले से जानते हो। तो शॉर्ट में समझते हैं, तो इसमें पहले नंबर पर हमारा आता है रिफैम्पिसिन के बारे में, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारा एक सेमी सिंथेटिक एंटीबायोटिक है जो बेसिकली इस वाले बैक्टीरिया से मतलब निकाला गया। उसके बाद इसका मैकेनिज्म समझते हैं क्या और कैसे है। तो ये बेसिकली रिफैम्पिसिन क्या करता है कि हमारी जो मतलब सॉरी बैक्टीरिया के अंदर की जो बॉडी है वहाँ पे जो आरएनए पॉलीमरेज होता है, आपको पता है आरएनए पॉलीमरेज मतलब बहुत सारे आरएनए आरएनए मिलेंगे और फिर देन वो आरएनए को सिंथेसाइज करते हैं। तो ये रिफाम्पिसिन है वो हमारा डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है। ये एक जगह है यानी कि ऐसे आरएनए जो डीएनए पे डिपेंड होते हैं उन, क्योंकि आपको पता है डीएनए से ही आरएनए बनता है, ये तो कॉमन सी बात है ना, डीएनए से आरएनए बनता है, एमआरएनए, टीआरएनए, या ये सब मैं आपको अमाइनो ग्लाइकोसाइड में पढ़ा चुका हूँ बहुत अच्छे से। आ, माइक्रो वो मेडिकेम की यूनिट फर्स्ट में, ठीक है। तो वो जाके आप देख सकते हो अच्छे से। तो सिंपल है कि ये हमारा जो डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है उसको जाके बाइंड करेगा और उसको इनहिबिट कर देगा, और जैसे ही इसको इनहिबिट करेगा हमारा ऑटोमेटिक आरएनए की सिंथेसिस रुक जाएगी, और जब आरएनए ही नहीं बनेगा तो सेल तो ऑटोमेटिक डेथ कर जाएगा। तो इस तरह ही हमारे काम करते हैं। देखो शॉर्ट में लिखवाया है क्योंकि इतना ज़्यादा वो इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी आप इसको बना के लिख देना। कैसे लिखना है, कॉलोजी में नहीं है, यहाँ शॉर्ट में बता दिया कि ये हमारा आरएनए पॉलीमरेज को रोक देता है, जिससे हमारा आरएनए सिंथेसिस रुक जाती है और हमारा सेल डेथ कर जाता है। तो ये था इसका छोटा सा सिंपल सा मैकेनिज्म। स्ट्रक्चर आप यहाँ बना लेना। यूजेस की बात करें तो हमारा देखो सेकंड लाइन है हमारा एक तरह से, ये यहाँ पे नहीं है तो ये हमारा फर्स्ट लाइन, लेकिन फिर भी ये हमारा जो है कॉम्बिनेशन में यूज़ करते हैं मोस्टली किसके साथ, पायरेजिनामाइड के साथ, आइसोनियाजाइड के साथ और इथेम्ब्यूटोसाइड, इनके साथ यूज़ करते हैं, जो हमारा काफ़ी इफेक्टिव हो जाता है। बाकी ये साथ में एंटीबैक्टीरियल भी है। सेकंड हमारा रिफाब्यूटिन है, तो इसका जो सारा कुछ है हमारा सेम है रिफाम्पिसिन की तरह, बस यहाँ पर क्या होगा कि इसका स्ट्रक्चर थोड़ा अलग होगा, तो वो आप बना लेना, बाकी सारा कुछ सेम है। थर्ड हमारा इसमें आता है साइक्लोसेरिन, तो स्ट्रक्चर आपको यहाँ दिख जाएगा, और ये हमारा अमीनो एसिड डी एनिलिन। अब चलो इसको मैं समझाता हूँ कैसे आपको इसका मैकेनिज्म याद रखना है। तो आपको अगर याद हो मैंने जब अमाइनो ग्लाइकोसाइड पढ़ाया था तो आपको याद है मैंने ऐसे करके एक बनाया था कि एक हमारा यहाँ पे होता है नेम, एक होता है नेग, और यहाँ पे हमारा होता है नेम नेग, और यहाँ पे हमारे पांच अमीनो एसिड जुड़े होते हैं, यहाँ पांच अमीनो एसिड और साथ में ये इस तरह जुड़ते हैं, और इस तरह कर करके हमारी पूरी की पूरी पॉलीपेप्टाइड की चैन बनती है, और ये पूरी की पूरी चैन हमारी क्या करती है, किसी भी बैक्टीरिया की सेल वॉल को मतलब बनाती है। इस तरह शॉर्ट में आपको शायद याद आ गया होगा। तो यहाँ पर जो हमारे पांच अमीनो एसिड थे उनमें से एक दो हमारे यहाँ भी हैं, एन एलिलिन और डी एलिलिन। तो जो हमारा साइक्लोसेरिन है वो बेसिकली इन दो एंजाइम्स या इन दो अमीनो एसिड को जाके क्या करता है, इनहिबिट कर देता है। और जब ये दोनों बन जाएंगे तो आपको पता है इसमें से अगर एक भी कम होगा तो ये आपस में अटैच नहीं हो पाएंगे। तो जब ये दोनों हट जाते हैं तो यहाँ पर इम्पेयरनेस हो जाती है और इंटरप्ट हो जाता है हमारा पॉली पेप्टाइडोग्लाइकॉन की सिंथेसिस। जो हमारे पेप्टाइडोग्लाइकॉन की लेयर बनती है ना वो हमारी यहाँ पर नहीं बन पाती, और जब यहाँ पर लेयर ही नहीं बन पाएगी तो सेल वॉल हमारी खत्म, और सेल वॉल खत्म तो भाई सेल हमारा मर जाएगा, सेल हमारा हो जाएगा डेथ। तो इस तरह हमारे साइक्लोसेरिन वाले यहाँ पे काम करते हैं। और अगर इसके यूजेस की बात करें तो ये भी कॉम्बिनेशन में मोस्टली यूज़ करते हैं अदर के साथ में टीबी के ट्रीटमेंट में। फिर हमारा आता है स्ट्रेप्टोमाइसिन, तो इसके बारे में तो आप अच्छे से जानते ही हो, यहाँ स्ट्रक्चर आप लोग बना लेना या हो सके मैं ऐड कर दूंगा। बाकी ये बैक्टीरिया की थर्टी एस राइबोसोमल राइबोसोम ये आपको मैं अमाइनोग्लाइकोसाइड की यूनिट फर्स्ट में बता दूंगा, आप सबको याद होगा। टीआरएनए की मिसरीडिंग करा देते हैं, राइबोसोम पे अटैच करेंगे और प्रोटीन सिंथेसिस को रोक देते हैं, ग्रोथ हमारी रुक जाएगी, ठीक है। इसको आप वहाँ से पढ़ लेना, मैं बता चुका हूँ क्या ही आपको। उसके बाद यहाँ फिफ्थ आता है हमारा कैप्रियोमाइसिन सल्फेट के बारे में। तो ये बेसिकली हमारा आइसोलेट किया जाता है स्ट्रेप्टोमाइसिन कैप्रियो, स्ट्रक्चर आप देख लेना, मैकेनिज्म सेम है कि ये भी हमारा प्रोटीन सिंथेसिस को जाके इनहिबिट कर देगा और राइबोसोम पे जाके बाइंड करेगा। जब प्रोटीन सिंथेसिस नहीं बनेगी तो हमारा ये आगे काम नहीं कर पाएगा। तो यही थी बेसिकली सारी की सारी बातें। बाकी इनके यूजेस हैं, ये एंटीबैक्टीरियल भी है और ट्यूबरकुलोस्टैटिक भी है, मतलब ये हमारे स्टैटिक कर रहे हैं, रोक रहे हैं, ये स्ट्रेप्टोमाइसिन और कैप्रियोमाइसिन वाला। लेकिन जो हमारा रिफेम्पिसिन है यहाँ पर वो हमारा बैक्टीरियोसाइडल है। तो I hope आप लोग को ये पूरी वीडियो समझ आ गई होगी। अब हमारा ये पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया एंटी ट्यूबर वाला। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अपने यूटीआई के बारे में या फिर हम अपने एंटीवायरल के बारे में। तो मिलते हैं आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मैं thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताओ। बाकी जो क्वेश्चन है लेटेंट और एक्टिव टीबी में क्या डिफरेंस है वो आप कमेंट करके बताओ। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, take care and आपसे लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय।